नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आपको बता दें, मनसुख हिरेन केस में एक और बहुत बड़ा खुलासा हुआ है और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस बार एक बार फिर से एक नई कार मिली है और ये कार ऑडी है जिसको एनआईए ने जब्त भी कर लिया है। जी हाँ, मनसुख हिरेन मामले में इस्तेमाल की गई एक और ऑडी कार एनआईए की टीम को मिली है और इस ऑडी कार के जरिए क्या खुलासा हुआ है वो मैं आपको बताऊंगा, इसलिए बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आपको बता दें कि इसके बाद सचिन वाजे और जो परमबीर सिंह है वो सीधे सीधे जेल की हवा खाने वाला है। दोस्तों, आपको बता दें, मनसुख हिरेन मामले में इस्तेमाल की गई एक और ऑडी कार को एनआईए की टीम ने जब्त कर लिया। इस कार को वसाई इलाके से एनआईए ने जब्त किया है। जानकारी के मुताबिक जांच एजेंसी को बहुत दिन से इस कार की तलाश थी। यह कार किसने इस्तेमाल किया और इस कार की क्या भूमिका है, फिलहाल इसकी जांच एनआईए की टीम कर रही है। जानकारी ये भी मिल रही है कि इस ऑडी कार से एनआईए को और भी कुछ सबूत मिले हैं। इस गाड़ी को एनआईए कब्जे में लेकर जल्द ही अपने दफ्तर लाएगी। सचिन वाजे का एक साथी गावड़े वसई में फार्म हाउस का मालिक है। अभी इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि यह गाड़ी क्या वहीं से बरामद की गई है। इससे पहले एनआईए ने 30 मार्च को एंटीलिया केस में गिरफ्तार निलंबित पुलिस अफसर सचिन वाजे की एक और कार बरामद की थी, जिसके बारे में हमने आपको वीडियो बना करके बताया था। तो एक के बाद एक बहुत सारी बड़ी कारें मिल रही हैं, जिससे ये पता चल रहा है कि इस कार का बहुत ही बड़े लेवल पर यूज़ किया गया है और ये सारी कारें आप देख रहे हैं ऑडी वगैरह मिल रही हैं। और आपको जानकर हैरानी होगी कि जो sushant Singh rajput का केस था उसमें भी ठीक इसी तरह की एक ब्लैक कलर की कार मिली थी, जिसे देखने के बाद कहीं ना कहीं अब इस केस को उस केस से लिंक करके देखा जा रहा है और कहा जा रहा है कि sushant Singh rajput केस में जिसने sushant Singh rajput को ख़त्म किया, कहीं ना कहीं इस केस में उसका सीधे सीधे लिंक है। आपको बता दें कि sushant Singh rajput केस में भी उनके घर के बाहर एक कार मिली थी और जो कार मिली थी उसका जो नंबर प्लेट था वो पूरी तरह से फेक था, उसके ऊपर फेक नंबर दर्ज कराया गया था और खबर ये भी थी कि उस गाड़ी को ऑनलाइन बहुत ही सस्ते प्राइस पर बेचा जा रहा था। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर भी ऑडी मिली है और sushant Singh rajput केस में भी ऑडी कार मिली थी। मतलब साफ है कि दोनों केस में एक बहुत बड़ा लिंक है और आने वाले दिनों में इस केस का बहुत बड़ा खुलासा होगा। वहीं एक और खबर है कि एनआईए ने मुंबई के क्लब पर छापा भी मारा है। जी हां, एनआईए ने कारोबारी मनसुख हिरेन की कथित हत्या के मामले में बृहस्पतिवार को यहां एक क्लब में तलाशी ली है और निलंबित पुलिस अधिकारी सचिन वाजे द्वारा इस्तेमाल सिम कार्डों से संबंधित अहम दस्तावेज भी बरामद किए हैं। अधिकारियों ने यहां जानकारी दी है कि गौरतलब है कि हिरन की कार का इस्तेमाल उद्योगपति मुकेश अंबानी के घर के बाहर विस्फोटक सामग्री रखने में हुआ था। उन्होंने कहा है कि देवजीत नामक व्यक्ति द्वारा संचालित आशीष क्लब में छापेमारी की गई। उन्होंने बताया, देवजीत ने मामले के आरोपियों में से एक नरेश गौर को कथित तौर पर वाजे के निर्देश पर नौकरी दी थी। तो आप देख रहे हैं कि इस केस अभी तक एक से बढ़कर एक सबूत मिल रहे हैं और एक के बाद एक बड़े खुलासे हो रहे हैं, जिससे साफ है कि सचिन वाजे बहुत लंबा अंदर जा सकता है और उसकी ना सिर्फ अब नौकरी जाएगी बल्कि वो बहुत ही ज़्यादा बड़े दिनों के लिए जेल में जाएगा, क्योंकि इस केस में हमें देखने को मिल रहा है इस केस में बहुत ज़्यादा होशियारी से काम किए गए हैं और अभी ना जाने कितने कांड और इस केस के माध्यम से सामने आने वाले हैं जो कि एनआईए जांच के बाद पता चलेगा। तो आपका इस बारे में जो कुछ भी कहना है कमेंट करके बताना, वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।